नमस्कार, स्वागत है आपका एडिट प्लैटर डॉट कॉम पर। मैं हूं संजीव श्रीवास्तव और मेरे साथ हैं मेरे सीनियर कोलीग, वरिष्ठ सहयोगी और एडिट प्लैटर डॉट कॉम के executive editor Shivkant Sharma ji. Welcome sir. तो अमरीकी चुनावों की हम बात कर रहे हैं, लगातार उस पर अपडेट्स दे रहे हैं। अमरीकी अमेरिका में जो इलेक्शंस हो रहे हैं प्रेसिडेंशियल, इसको लेकर ज़बरदस्त इंटरेस्ट है इंडिया में भी। कुछ तो जो कैंडिडेट्स हैं उनका पर्सोना और पर्सनालिटी ऐसी है, एक तरफ hillary clinton और दूसरी तरफ donald trump, दोनों आ, पता नहीं विख्यात हैं। donald trump तो डेफिनेटली कुख्यात की कैटेगरी में ज़्यादा आते हैं। hillary clinton के भी कोई बहुत बड़ी संख्या में प्रशंसक नहीं है। And interesting aside which has kept coming back again and again in these elections is कि it is actually a choice between two not very popular people. So you know you are choosing uh, perhaps a lesser uh, of the evil. लेकिन इंटरेस्ट है, लेकिन भारत के हित में दोनों में से ज़्यादा उम्मीदवार कौन सा होगा, donald trump या hillary clinton? बताइए शिवकांत।
मुझे तो लगता है, मेरी व्यक्तिगत राय ये है कि hillary clinton बेहतर होनी चाहिए। दो चीज़ें हैं, एक तो विदेश नीति में ये सही है कि नया आदमी आता है तो आ, कुछ नए आइडियाज़ लेके आता है और नए प्रस्ताव लेके आता है, नए सौदे होते हैं, लेकिन कई बार जो नए आदमी से उथल-पुथल की संभावना है वो ज़्यादा होती है। और अगर यहाँ हम तुलना कर रहे हैं हिलरी और donald trump में, और donald trump ने अब तक जितना भी मुंह खोला है विदेश नीति को लेकर के और आर्थिक नीति को लेकर के, उससे मुझे लगता है भारत के उद्योगों में भी और भारत के राजनयिकों राजनयिकों में भी अच्छी खासी घबराहट होनी चाहिए। उद्योगों की बात करें तो क्या कह रहे हैं वो? वो कह रहे हैं कि साहब चीन और भारत, भारत का नाम ले रहे हैं वो साथ साथ में, वो जो जितनी भी नौकरियां गई हैं अमेरिका की, ये दो देशों ने अमेरिका की नौकरियां चुराई हैं। मैं अमेरिका को दोबारा जो है वो महान बनाऊंगा, नौकरियां वापस लाऊंगा। वो ढाई करोड़ नौकरियां वहां नई ईजाद करने की बात कर रहे हैं, इंडस्ट्री को दोबारा लगाने की बात कर रहे हैं। तो एक तो उनका ये है कि संरक्षणवाद की वो बात कर रहे हैं, और संरक्ष संरक्षणवाद, प्रोटेक्शनिज्म इस वक्त भारत के लिए अच्छा नहीं है।
Protectionism
ठीक है, अमेरिका अब रईस देश हो गया है, वो संरक्षणवाद की बात कर सकते हैं, अपने बॉर्डर बंद करके करके और अपना उत्पादन खुद शुरू कर सकते हैं, चाहे वो महंगाई हो वहाँ के लोगों के लिए। लेकिन भारत को अगर अपनी आर्थिक व्यवस्था और इतने सारे लोगों को गरीबी की रेखा से ऊपर उठाना है तो माल बाहर बेचना पड़ेगा, और माल बाहर बेचने के लिए अमेरिका से बढ़िया क्या मंडी हो सकती है? तो जब माल बेचने का वक्त आया तो आप जो है दीवार खड़ी कर रहे हैं, तो ये भारत के लिए अच्छी बात नहीं।
same same holds true for जो हमारे आईटी प्रोफेशनल्स हैं, अगर उनको वीज़ा कम देंगे और उस उस एरिया में भी प्रोटेक्शनिस्ट हो जाएगा। लेकिन एक जो और दिलचस्प बात है, अगर hillary clinton की बात करें तो एक तो भारत की जो फॉरेन पॉलिसी की दुनिया है, विदेशोन्मुख, उनको एक कंफर्ट लेवल है hillary clinton, बिल क्लिंटन से।
एज सेक्रेटरी ऑफ स्टेट भी hillary clinton का बड़ा फेमस वो जुमला रहा है कि जो लोग सांप पालते हैं अपने पिछवाड़े में वो उनको भी काट सकते हैं, जो पाकिस्तान के संदर्भ में उन्होंने कहा था। तो एक हमारा कंफर्ट जोन है। बट ट्रेडिशनली अगर हम इतिहास उठा के देखें तो Democrats have been more pro Pakistan than Republicans. So party के हिसाब से शायद नहीं, लेकिन एक व्यक्ति की तरह से hillary clinton ओवरऑल भारत को ज़्यादा सूट करती हैं, इस रीजन को अच्छी तरह समझती हैं। नहीं तो एक राष्ट्रपति, नए राष्ट्रपति तो चार साल यहाँ की पेचीदगियाँ समझने में ही लग जाएंगी।
बिल्कुल, और वो पाकिस्तान की नब्ज़ से पूरी तरह वाकिफ़ हैं, इसलिए उन्होंने पाकिस्तान जब अपनी पुस्तक लिखी थी, वो अपनी आत्मकथा लिखी थी, तो उसमें ये जुमला इस्तेमाल किया था। तो आ, उनकी ये बात ही अपने आप में साबित करती है कि पाकिस्तान की अफ़गानिस्तान में ख़ास तौर पर जो भूमिका है, अफ़गानिस्तान आ, का समाधान सबसे पहले होना है, और वो इस हक़ में है कि अफ़गानिस्तान में अमेरिका की मौजूदगी बनी रहे। भारत ये चाहता है, भारत बल्कि ये प्लीड करता रहा है ओबामा से भी कि आप प्लीज़ अभी अफ़गानिस्तान से मत जाइए, क्योंकि जब तक पाकिस्तान का मामला सोल्व नहीं हो जाता, पाकिस्तान की भूमिका जब तक तय नहीं हो जाती अफ़गानिस्तान में पाकिस्तान क्या करने जा रहा है, तब तक अगर अमेरिका चला जाएगा तो उनको तो खुली छूट मिल जाएगी, और ये अफ़गानिस्तान भी नहीं चाहता। तो इस मामले में hillary clinton की नीति बेहतर है donald trump की, जिसकी कोई नीति ही नहीं है। donald trump की क्या है, एक नीति है कि मैं जो इस्लामी आतंकवाद है उसको जड़ से कुचल दूंगा, मैं आईसिस को ख़त्म कर दूंगा, परमाणु बम डाल दूंगा। लेकिन आईसिस को तो ख़त्म कर देंगे, लेकिन हमारी समस्या आईसिस नहीं है, हमारी समस्या पाकिस्तान है। पाकिस्तान के बारे में तो उन्होंने कुछ नहीं कहा, उन्होंने केवल ये कहा है कि वो इस्लामी आतंकवाद से सख्ती से निपटेंगे, लेकिन वो अपने यहाँ की बात कर रहे हैं, वो इस्लामी आतंकवाद पाकिस्तान में और अफ़गानिस्तान में भारत के इस्लामी आतंकवाद की बात नहीं कर रहे। तो वो इस मामले में काफ़ी अंतर्मुखी हैं, स्वार्थी हैं, इसलिए उनसे बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं की जा सकती। वो तो बल्कि ये बात कहते हैं कि अभी तक अमेरिका जो है वो जहाँ जहाँ अमेरिका ने लोगों की स्थिति बेहतर बनाने के लिए अपनी सेना भेजी है या अपनी भूमिका अदा की है, वहाँ वहाँ अपना पैसा खर्च करना पड़ा है। तो अमेरिका को चाहिए कि उन देशों से भी या दूसरे देशों से पैसा मांगे, नेटो से आप पैसा मांगे, दक्षिण कोरिया को आप प्रोटेक्शन दे दें उससे पैसा मांगे, जापान से पैसा मांगे, तो मर्सनरी हो जाएं आप। तो इस तरह की नीति तो अमेरिका ने इससे पहले कहीं नहीं अपनाई। अगर सबसे अमीर, सबसे बड़ा देश, सबसे शक्तिशाली देश मर्सनरी बन जाएगा तो फिर बाकी जो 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 अन्याय है पूरी दुनिया में कैसे नहीं होगा,
जिन लोगों के साथ आपने अनुबंध कर रखे हैं, सुरक्षा संधियां करी हुई हैं, उन सब का क्या होगा?
वो क्या होगा?
बट बहरहाल इन सब बातों के बावजूद दुनिया में एक तबका है और भारत में भी एक तबका है जो उनके सोच से इत्तेफाक रखता है donald trump के और चाहता है कि भाई जो कुछ भी हो donald trump जैसे लोगों को अमेरिका का राष्ट्रपति बनना चाहिए। वेल, उतनी संख्या में शायद या उससे भी ज़्यादा लोग hillary clinton के सम, सम, समर्थक हैं।
इसलिए तो नारा लगा ना, आपकी बार आपकी बार ट्रंप सरकार।
आपकी बात ट्रंप सरकार, बिल्कुल सही बात है। लेकिन एक बात आ, इसी संवाद के आखिर में कि कुछ मामलों में और कुछ मायने में, आई मीन टू से, भारत और अमेरिका के संबंध अब किसी व्यक्ति या किसी पार्टी के शायद मोहताज नहीं रह गए, क्योंकि पिछले कुछ सालों में जिस तरह से एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप इंडिया और यूएस की, दिल्ली और वॉशिंगटन की बन रही है, और उसके कई कारण हैं उसमें, और उस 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 समीकरण में सिर्फ पाकिस्तान इस्लामाबाद की भूमिका नहीं है, उसमें चीन भी आ गया है और किस तरह से भारत को सपोर्ट करना चाहती है यूएस चीन को कंटेन करने के लिए, तो कई सारे पहलू हैं, तो बहुत ज़्यादा फर्क नहीं आएगा दोनों में से कोई भी बने। लेकिन यस, जैसे शिवकांत जी ने कहा और जैसे से मैं भी सहमत हूँ, शायद हमारा एक कंफर्ट जोन ज़्यादा hillary clinton के साथ रहेगा अगर वो राष्ट्रपति बनती हैं तो। बहुत शुक्रिया शिवकांत जी और बहुत शुक्रिया दोस्तों आपका कार्यक्रम देखते रहने के लिए edit platter डॉट कॉम के, और ताज़ा तरीन सूचनाओं से, खबरों से और बेहतरीन विश्लेषण से हम आपको लगातार अवगत कराते, कराते रहेंगे। आप बने रहिए edit platter डॉट कॉम के साथ। बहुत शुक्रिया।